सत्रह सालों के बाद भारत में T20 world cup की ट्रॉफी वापस आ गई है। भारतीय क्रिकेट टीम ने ये जीत तो हासिल की ही है, लेकिन इस बार South Africa को भी थोड़ा सा क्रेडिट देना तो बनता है। वो इसलिए क्योंकि जैसे कहा जा रहा था कि India और South Africa दोनों ही चोकर्स टीम है, मतलब कि लास्ट में आकर फाइनल में आकर हार जाती है। वहीं भारत की टीम ने तो ये दाग धब्बा अपने ऊपर से हटा लिया है, लेकिन South Africa एक बार फिर फाइनल में तो पहुंची लेकिन जीत नहीं दर्ज करा पाई। तो ये जो हम अभी यहाँ पर मेरे साथ किसले भी है, हम आए हैं तो यही बातचीत करने के लिए आए हैं कि यार South Africa के एफर्ट्स को इग्नोर नहीं करना चाहिए। हमारा जीत का जश्न है पर लेकिन South Africa को भी याद रखना चाहिए।
बिल्कुल, बिल्कुल सही कहें सृष्टि। और सेमीफाइनल और फाइनल में हारने का दर्द क्या होता है, ये भारतीय टीम से बेहतर कोई नहीं जानता। दादा की अगुवाई में टीम फाइनल में पहुंच गई, ऑस्ट्रेलिया के हाथों हम हार गए। इससे पहले आपने देखा इंग्लैंड से हम सेमीफाइनल में हार चुके हैं, श्रीलंका के साथ हम T20 world cup के फाइनल में जाकर हार चुके हैं। तो हारने का जो दर्द होता है वो हमसे बेहतर कोई नहीं समझता। ठीक है, हम भारतीय टीम के प्रशंसक हैं, बहुत ही खुश हैं, लेकिन South Africa ने जो खेला तो उनसे तो मैं यही कहूँगा कि बहुत अच्छा खेले, बहुत बढ़िया लड़े और टीम इंडिया जीतना कोई बहुत आसान बात नहीं है। तो आप लोगों ने जो है बहुत मेहनत की, बहुत अच्छा खेले।
और मैच कोई ऐसे नहीं था कि एक मिनट में पहले से पता चल गया हो कि हाँ भारत की तरफ है।
हम्म। हम्म।
शुरुआत में एक पल के लिए लगा भी था, लेकिन जिस लेवल का कंपटीशन दिया है एंड स्पेशली क्लासन की बैटिंग, ऐसा लग रहा था कि अक्षर पटेल का वो ओवर, अक्षर पटेल को भी उस समय पे लग रहा होगा कि भाई अगर हार गए तो ये सब मिलके मुझे <laughs> मारने वाले हैं।
हम्म। हम्म। बिल्कुल, South Africa तो सृष्टि जीत ही गई थी लगभग, लेकिन वही क्लासेन का वहाँ विकेट गिरता है, उसके बाद से जो प्रेशर उनके ऊपर बना उससे वो निकल नहीं पाए।
बिल्कुल। हम्म।
और फिर suryakumaryadav का वो कैच, जो उन्होंने कैच लपका और मैच लपका आप कहिए तो लगभग South Africa जीत गई थी।
हम्म।
तो मैं तो चौदहवें पंद्रह ओवर में मतलब ये मान के हम लोग, हाँ, हम लोग मीडिया फील्ड से हैं तो हम लोग स्क्रिप्ट लिखने में लग जाते हैं, तो लिखने लग गए थे कि भाई अब South Africa जीत गया है, teamindia final में पहुंच के हारने हार गई है।
डिसअपॉइंटमेंट हो गई थी। हम्म।
लेकिन फिर वो जैसे ही वो विकेट गिरा ना क्लासेन का, उसके बाद से पूरा गेम ही चेंज गया, पलट हो गया, पलट गया पूरा गेम।
हम्म। और धोनी ने भी लिखा ना अपने पोस्ट में कि एक सेकंड के लिए एक टाइम ऐसा आया कि मेरे दिल की धड़कनें भी बढ़ गई थी।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो सबने कहीं ना कहीं पर एक जिसे कह सकते हैं कि टफ कंपटीशन था, बहुत इजी विन नहीं था भारत के लिए। लेकिन क्योंकि हम South Africa की बात कर रहे हैं तो South Africa के लिए ये मोमेंट और भी ज्यादा डिफिकल्ट है। मैं आप लोगों को बता दूं 2009 में South Africa सेमीफाइनल में पहुंची थी, 2014 में सेमी, सेमीफाइनल में पहुंची थी और 2024 में भी South Africa सेमीफाइनल में हारी है। और इसका जो आ, कहते हैं ना, जो दुख जो लास्ट मोमेंट तक ट्राई करने के बाद भी जब आप नहीं जीतते हो, वो कैप्टन के चेहरे पर खासकर दिखाई दिया। और मैच खत्म होने के बाद भी उन्होंने कहा कि हर मोमेंट तक हमने उम्मीद रखी, हमने फाइट किया। एंड जब हमने देखा भी क्लासन के विकेट के बाद जब पैन किया मकरम के ऊपर कैमरा, तो वो बहुत इमोशनल नजर आए। उनको कहीं पे लगा कि अब गेम जो है हाथ से निकल गई।
बिल्कुल, बिल्कुल सृष्टि आप सही कह रही हैं। यहाँ पर मुझे एक लाइन याद आती है कि मंजिल मिले ना मिले ये मुकद्दर की बात है, आप कोशिश ना करो ये गलत बात है। तो यहाँ पर आ, South Africa की टीम ने पूरी कोशिश की जीतने की और देखिए तो आप जैसा कह रही हैं कि चोकर्स उन्हें कहते हैं और वो जीत नहीं पाते हैं जो नॉकआउट्स मैचेज होती हैं, तो यहाँ पर South Africa ने कमाल का खेला है।
क्या हम्म।
और ये भी रिकॉर्ड था कि सेमीफाइनल से आगे नहीं बढ़ पाती थी। सेमीफाइनल में लगभग अब South Africa ने जीत के कम से कम जो चोकर्स का जो दाग धब्बा है ना वो थोड़ा सा उसने कम कर दिया कि चलो सेमीफाइनल तो हम जीत गए।
हम्म। हम्म।
तो फाइनल जीतने में थोड़ी सी चूक हो गई, थोड़ी थोड़ा सा पीछे रह गई टीम, लेकिन मुझे लगता है कि बहुत अच्छा खेला।
हम्म।
और आप देखिए तो उनके खिलाड़ियों के चेहरे पर जो मायूसी है, आंखों में आंसू हैं, लेकिन एक तरीके से उन्हें अपने गेम पे जो उन्होंने खेला उसको लेकर गर्वान्वित भी।
हम्म।
कप्तान ने भी उनके कहा कि भाई जिस तरीके से हमारे प्लेयर्स ने खेला उससे हम बहुत ही खुश हैं और हमें काफ़ी गर्व है कि हमने इस पूरे world cup में जैसा हमने खेला।
हम्म। बिल्कुल, और इस वीडियो का बस एक ही पर्पस था कि जो सेकंड आया है उन्हें कभी भी नहीं भूलना चाहिए, क्योंकि उन्होंने भी उतने ही एफर्ट्स, उतने ही पोटेंशियल के साथ मेहनत की होती है जितनी विनिंग टीम में की होती है। बस कुछ पल का फर्क होता है। हम बहुत बहुत खुश हैं कि इंडिया मैच जीत गई है, लेकिन South Africa, you guys played really well, all the best.
Thank you.